नमस्कार प्यारे दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं ANM-GNM 2018। जी हाँ दोस्तों, एएनएम और जीएनएम का जो 2018 का ऑनलाइन चॉइस है, यानी कि जिन अभ्यर्थियों का फिलहाल पोस्टिंग कर रहे हैं, चाहे वेटिंग लिस्ट के थ्रू हो चाहे किसी भी तरीके से हो, यानी कि 2018 में जो चयनित हैं उन सभी के लिए ऑनलाइन चॉइस दोबारा से ये थर्ड टाइम भरी जा रही हैं। तो जी हाँ दोस्तों, आपको इसके लिए क्या-क्या जो नियम कायदे हैं, क्या-क्या दिशा निर्देश हैं, उनको पालन करना है, तो वो यहाँ पर आपको फॉलो अप करना होगा। मैं एक एक करके आप लोगों को बताता हूँ कि आपको क्या-क्या इसमें सावधानियाँ बरतनी हैं और कौन-कौन से ये दिशा निर्देश हैं। सभी ने अपने लोगों ने पढ़ लिए होंगे, लेकिन कुछ एक अभ्यर्थियों का अभी भी समझ में नहीं आया और हो भी जाता है दोस्तों। यूट्यूब में आने से पहले हमारे साथ भी यही दिक्कत थी, तो अब मैं आपको समझाता हूँ कब से कब तक क्या करना है। सबसे पहली बात तो ये दोस्तों, 2018 नर्सिंग भर्ती के जो अभ्यर्थी हैं एएनएम और जीएनएम सभी को भरना है और किसी भी मार्फत से उनका चयन हुआ हो, ठीक है, उन सबको भरना है। दूसरी बात है, 31 तारीख यानी आज से लेके और 6 जून तक आप लोगों को ये ऑनलाइन चॉइस भर देनी है। 6 जून शाम 5 बजे तक, ये टाइम की ध्यान रखें, आप लोगों के पास 7 दिन का वक्त है। 31 जुलाई से 6 जून शाम 5 बजे तक आपको ऑनलाइन चॉइस यहाँ पर भरना है। दोस्तों तीसरा जो पॉइंट है, ये अंतिम चांस है, ठीक है, लास्ट अवसर है ये, इसके बाद आपको कोई चांस नहीं दिया जाएगा। तो इसलिए सभी लोग चॉइस भरें, जिन्हों नहीं भरी गई थी वो भी भरनी है। सारी ये चीज़ें ध्यान रखें, अब कोई गलती ना करें, ठीक है। फाइनल रूप से सारी चीज़ें देखने के बाद ही आप लोग फॉर्म को सबमिट करें, ठीक है। किसी भी नौसौखिए कंप्यूटर वाले से या जो जानकारी नहीं है उनसे ये फॉर्म भी ना भरवाएँ, ताकि पिछले बार वाली समस्या आप लोगों को पैदा ना हो। एक बार और 4 नंबर का पॉइंट इसमें बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि जिन अभ्यर्थियों द्वारा पूर्व में विकल्प भर दिए गए हैं वे भी संशोधन की आवश्यकता होने या नहीं होने की पुष्टि पोर्टल का प्रथम पृष्ठ लॉगिन कर भरकर अवश्य कर दें। अब देखिए दोस्तों, ये 4 नंबर का पॉइंट सबसे महत्वपूर्ण है। पहली बात है इसमें, भाई आपका फॉर्म सही है, पहले आपने चॉइस भरी जो भराई गई थी उसमें आपने सब कुछ सही भर दिया कि भाई मैंने इतने स्थान लेने थे, ये मेरी चॉइस के थे और ये सारी मेरी डिटेल सही हैं और अब मुझे इसको एडिट नहीं करना। तो एडिट नहीं करना है तो इसका मतलब ये है कि जितने भी अभ्यर्थी हैं जिनका सही है उन लोगों को क्या करना है कि लॉगिन तो करना ही होगा आप लोगों को। लॉगिन करके दोस्तों उसमें ऑप्शन आएंगे, क्या आप फॉर्म को संशोधित करना चाहते हैं, यस और नो का ऑप्शन आएगा। क्या आप फॉर्म को एडिट करना चाहते हैं, लॉगिन करेंगे मोबाइल नंबर और आपके जो हैं फॉर्म आईडी से ओटीपी वगैरह जाएंगे, उनको करने के बाद आपके ऑप्शन आएगा क्या आप फॉर्म को संशोधन करना चाहते हैं या नहीं। अगर आपका बिल्कुल सही है तो यस करके सॉरी, बिल्कुल सही है। और अगर आप संशोधन नहीं चाहते हैं तो नो पे क्लिक करके उस, उसको सेव कर दें और उसके बाद प्रिंट ले लें। जिनको ये लगता है कि मुझे संशोधन करना चाहिए तो वो पूछेगा आपसे कि आपको संशोधन करना चाहिए या करना चाहते हैं, तो यस पे क्लिक करके आगे आप बढ़ सकते हैं। ये सभी को करना है, जिनका फॉर्म चाहे सही भरा हो, ठीक है, उन सबको भी ये करना है। जो चेंज कुछ भी नहीं करना चाहते उन्हें भी लॉगिन करके और वहाँ पर बताना है कि हम संशोधन नहीं चाहते हैं, फिर सेव करके उसका प्रिंट लेना है। चार नंबर पॉइंट ये, यानी कि जिसका सही है उसको भी लॉगिन करके एक बार बताना पड़ेगा कि मुझे नहीं करना है, ठीक है। और ये पोर्टल तो आप लोगों को बता दिया जाएगा, जो भी ये यहाँ पर कैडर है इसको भी देख लेना है। ये भी देखना है कि नर्स श्रेणी द्वितीय और महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता यानी ANM-GNM जो भी हैं आप उसको सेलेक्ट करना, ये कोई बात नहीं है। तत्पश्चात आईडी पासवर्ड भर भरने का प्रश्न प्राप्त होगा, उसमें पासवर्ड जनरेट करने हेतु आपको निर्धारित स्थान पर अपना एप्लीकेशन आईडी और मोबाइल नंबर लिखना है और ओटीपी प्राप्त करना है, ठीक है। ओटीपी आपको दिए गए मोबाइल नंबर प्राप्त होगा, ठीक है। पासवर्ड आपको खुद सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। एक बार आपको पासवर्ड बनाना है छः से दस अक्षरों का। मैं सजेस्ट करूंगा कि आपके नाम का ही आप पासवर्ड करें। जैसे किसी का नाम अनिल कुमारी है तो वो तो छः से ज़्यादा अक्षरों का हो गया, छः से ज़्यादा जो वर्ड हैं, ठीक है, उनका पासवर्ड लेना है, ठीक है दोस्तों। पासवर्ड में ये तरह तरह की चीज़ें ना लिखें, सिंपल सा पासवर्ड जो आप याद रख सके, अपने नाम का, अपने हस्बैंड के नाम का, फादर के नाम का, जो छः से ज़्यादा अक्षरों का हो, वर्ड्स का हो, वो पासवर्ड आपको सेलेक्ट करना है। ऐसे नहीं है कि उन्नीस सौ तिरानवे फिर उसमें आपने प्लस माइनस का चिन्ह दे दिया, फिर वो इतना तगड़ा पासवर्ड बनाने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल सा पासवर्ड जो आपको याद रहे, आपके नाम का बनाएं तो बेहतर रहेगा, ठीक है। अब देखिए पासवर्ड भर जाने के बाद व्यक्तिगत जानकारी आपको क्लिक करनी है। उसके उपरांत देखिए आपको सेव बटन पर क्लिक करना तो संशोधन हेतु हाँ ना का प्रश्न प्राप्त होगा। यदि आप संशोधन चाहते हैं तो हाँ के बटन को दबाएं, नहीं चाहते तो नहीं के बटन को दबाएं। नहीं के बटन दबाने पर प्रिंट पेज पर जाकर आप प्रिंट ले सकते हैं, जैसा कि मैं पहले चार नंबर पॉइंट को पढ़ के आप लोगों को बता चुका हूँ। हाँ बटन दबाने पर विकल्प भरने हेतु दिया गया प्रश्न जिसे पूर्व की भांति C M H O, P M O, medical college में किसी भी संस्थान का चयन आप लोग कर सकते हैं। विकल्प चयन करने के उपरांत सेव बटन पर क्लिक कर वरीयता क्रम प्रदान करते हुए अगले पृष्ठ पर जाएं। ये इस तरीके से करना आप लोगों को, ठीक है। बैक भी आप लोग जा सकते हैं। शपथ पत्र दिए गए सभी बॉक्स में, यानी कि जब लास्ट में सारी चीज़ें भर देंगे तो उसमें राइट का चिन्ह चार बार है शायद, उन सब पे आपको राइट का टिक करना है, ठीक है।
अब इसके बाद दोस्तों पूर्णतः सबमिट होने के बाद ही सबमिट बटन को दबाना है। सारी चीज़ें आप संतुष्ट हो तभी। एक बार फार्म सबमिट होने के उपरांत आप सेव पीडीएफ पृष्ठ पर पहुंचेंगे। सेव पीडीएफ पृष्ठ को आप लोग सेव कर लेना है, ठीक है। ये चीज़ें हैं दोस्तों। अगर आप पुनः विचार कर फार्म में संशोधन चाहते हैं तो अपने पासवर्ड पुनः लॉगिन कर सकते हैं, किंतु लॉगिन की सुविधा केवल एक दिन 24 घंटे के लिए ही उपलब्ध यहाँ पर होगी, ठीक है दोस्तों। अब ये यहाँ पर देखिए, आपका जो है तीन दिन के अंदर भी प्रिंट ले सकते हैं, ठीक है। आपने सेव कर दिया तो उसका जो प्रिंट है उसकी तीन दिन के अंदर प्रिंट ले सकते हैं। जैसे मान लीजिए आप किसी कारणवश आज नहीं ले पाए, आज भर रहे थे, तो आगामी तीन दिन में आप इसका प्रिंट ले सकते हैं। और फिर आपने मान लीजिए आज फॉर्म भर दिया, संशोधन कर दिया, फिर दिल बदल गया कि भाई अब आपको बदलना है, तो पुनः लॉगिन 24 घंटे बाद ही उपलब्ध होगा, ठीक है। यानी कि जैसे आज भर दिया और फिर दिल बदल गया, यार मैंने तो गलत भर दिए थे, अब मैं क्या करूं, मुझे और भी चेंज करना है, तो फिर और चेंज होंगे। जैसे आज आपने दो बजकर पचपन मिनट मेरे मोबाइल में टाइम हो रहा है, जैसे दो बज के पचपन मिनट पर अगले दिन चौबीस घंटे बाद यानी कि कल दो बज के पचपन मिनट बाद ही लॉगिन आप लोग कर पाएंगे। ये चीज़ें हैं, ठीक है। ध्यान रहे, कोई भी विकल्प नहीं भरने की स्थिति में अभ्यर्थी कोई विकल्प पसंद नहीं बटन पर क्लिक करना होगा, तभी फॉर्म सबमिट होगा, ठीक है दोस्तों। यहाँ तो ये चीज़ें हैं, इस तरीके से आप लोग भर सकते हैं। ये बीस पॉइंट हैं जिसमें जो इम्पोर्टेंट वो हैं, जो कि एक ही चांस मिल रहा है, अब लास्ट होगा। बड़ी आसानी से फॉर्म भरें, कोई दिक्कत हो मुझे कमेंट कर सकते हैं। जिनका फॉर्म सही है उनको भी संशोधन वाले बटन पे ना पे क्लिक करके अपना प्रिंट ले लेना है। जिनका फॉर्म पहली बार भर रहे हैं वो बड़ी आसानी से भरें। पासवर्ड में मैं बता रहा हूँ कि पासवर्ड छः से दस वर्ड्स का आपको बनाना है, अपने नाम का बनाएं तो बेहतर रहेगा, ठीक है। दूसरी तीसरी बात दोस्तों, जितने विकल्प आप भरना चाहते हैं वो भरें। और कुछ लोग चतुराई दिखाते हैं कि मैं तो एक भरूंगा और फिर एक भरने के बाद फिर आप लोग कहेंगे कि ये तो मेरे को यही मिल जाना चाहिए। तो विकल्प मैं कहता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को भरने चाहिए। तो ये चीज़ें थी आप लोगों को समझने के लिए। दोस्तों वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कोई भी दिक्कत हो तो आप हमें मैसेज करें, मुझे पर्सनली, ठीक है। मोबाइल नंबर आप सबके पास है, एक बार पुनः लिख देता हूँ, सिर्फ व्हाट्सअप डोंट कॉल यार, तो काफ़ी समस्या होती है कॉल को पिकअप करने में, तो ये नंबर है, इस पर आप मैसेज कर सकते हैं, लेकिन गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है किसी भी अभ्यर्थी को। धन्यवाद साथियों, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं एक और अपडेट के साथ। जय हिंद, जय भारत।